हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू दा नेक्स्ट वीडियो दोस्तो जैसा के आपको पता है जो इस स्रीज में हम लोग अभी फिजिक्स क्लाश 12 इसका चैप्टर 1 का अबजेक्टिब कवर कर रहे हैं तो इसका पार्ट 1 हम लोग यानिके 1 से 30 नंबर तक का क्वेशन्स कवर कर करेंगे तो अगर आपको इनका आंसास पता हो तो आप कमेंट कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 31st नंबर क्वेशन कर रहा है आवेश Q से एक समान आविश्ट तुरिज्या आर के छल्ले के अक्षपर केंद्र के अत्यांत निकट बिंदू पर वैदुच्षेत्र की तिवरता का वेंजख है तो जैसे के चार आप्शन आपके सामने दिया हुआ है तो इसका अगर राइट तो वो questions आपके लिए काफी important होगा तो उसको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे 30 second number question देखते हैं कहरा साबुन के एक बुल्बुले को जब आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या option number A है बरती है option number B है घरती है option number C है अपड़िवरतित रहती है option number D है सुनने हो जाती है तो साबुन के एक बुल्बुले को जब आवेशित करेंगे यानिके उसको चार्ज करेंगे तो उसकी त्रिज्या यानिके radius पर क्या फर्क पड़ेगा क्या effect पड़ेगा तो इसका जो right answer होगा वो हो जाएगा option number A यानिके बढ़ जाएगी उसकी त्रिज्या जो है radius क्या हो बढ़ जाएगे तो काफी important question है इसको आप ज़रूर ध्याण रखेंगे चले next question की वर बढ़ते हैं नेक्स्ट question आपके सामने है विदुद्विध्रूब आगोरून का SI मातरक होता है यानि electric dipole moment का SI मातरक क्या होता है तो चाड़ option आपके सामने दिया हुआ है तो इन चाड़ों में से जो answer होगा वो अगर आपको पता है तो आप comment कर सकते हैं नहीं तो मैं इसका answer बदा देता रखेंगा इस question को चले next question की और बढ़ते हैं नेक्स्ट question जैसे कि आप देख पा रहे हैं पांच विदुद्विध्रूब जिन में पड़ती एक plus minus q always से बना है तथा एल दूरी से प्रिथक है यानि एल दूरी पर सब कोई है अलग-अलग घिरे पिरिष्ट में रखा जाता यानिके एक वी potential surface का जो है electric flux क्या हो जाता है शुन्य हो जाता है इसलिए इसका right answer हो जागा option number d next question है तीन बिन्दु आवेश 4q, q तथा q एक सरल रिखा पर कर्मशे x equal to 0 x equal to 1 by 2 meter तथा x equal to 1 meter दूरी पर रखे हैं यदि आवेश q पर पर पड़िनामी बल शुन्य है तो q का मान होगा तो चार option आपके सामने दिया हुआ है इसका right answer की बात करें तो हो जाएगा option number a यानिके minus q, परिनामी जो q का मान जो होगा वो कितना हो जाएगा minus q हो जाएगा चले next question की ओड़ते हैं next question करा है एक समान विदुच शेत्र में दूइधरूप पर आड़ोपित बल युगम अगोर्ण अधिक्तम है जबकि दूइधरूप की अक्ष तथा शेत्र की दिशा के बीच का कोन है यानिके दूइधरूप की अक्ष और शेत्र की दिशा के बीच का कोन कितना होगा तो अ इवेक्टर अभिलब हो तब उस शेत्र पर विदुच फलक्स होगा तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उप्ष नमर ए यानिके ई-डॉट-डी-ए हो जाएगा इसका राइट आंसर तो काफी इंपोर्टेंट क्वेशन है जरू विदुच फलक्स प्रिष्ट के भीतर जितना प्कुल आवेश हो उसका होता है कितना गुना होता है तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा उप्ष नमर ए यानिके वन बाई एपसलेंट नोट गुना हो जाता है इसका राइट आंसर नेक्स्ट क्वेश तो ध्यान रखेंगे important question हो जाता है ये चले next question की और बढ़ते हैं next question करा है किसी आवेशित चालक के नजदिक विदुत तिवड़ता का मान होता है कोई आवेशित charged body है उसके नजदिक जो है electrical तिवड़ता यानिके intensity का मान हो जाएगा तो अगर इसका right answer की बात करें तो option number a यानिके sigma upon epsilon not इसका right answer हो जाएगा तो काफी important question है ये ध्यान रखेंगे आप next question है किसी आवेशित अनन्त लंबे चालक बेलन के नजदिक यानिके कोई अनन्त लंबाई का बेलन है जोकी चालक है के नजदिक किसी बिंदु पर विदुत तिवड़ता यानिके e का मान होगा तो इसका right answer की बात करें तो हो जाएगा option number b यानिके lambda upon 2 pi epsilon not r है तो ध्यान रखेंगे चले next question के ओर परते हैं next question कर आया एक विदुद द्विधरूब एक प्रिश्ट से घिरा है प्रिष्ट पर कुल फलक्स होगा यानिके एक विदुद द्विधरूब है यानिके ये स्चुन ये इसका right answer हो जाएगा तो काफ़ी important question है यह सरूद ध्या करा है किसी वस्तो पर एक कुलं। रिन आवेश तब संभव है जब उसे दिए गए elektron की संख्यां होगी य ziem dato कोconf ऑस पर एक कुलं रिन आवेश स्भाव जब संभव है जब राइट राइट आंसर की बात करते हैं तो हम जाएगा option नेक्स्ट क्वेशन के रहा है पी आघुर्ण वाला एक विद्विध्रूब एक समान विद्धूतिय शेत्र ए वेक्टर के साथ कोई कोन बनाता है तब इस पर लगा बल आघुर्ण कितना होगा तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा इसका आप्शन नेम समान विद्धूतिय शेत्र ए वेक्टर के साथ 90 डिग्री का कोन बनाता है तब इस पर लगा बल आघुर्ण परिमान में होगा तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो आप्शन नेमबर ए यानिके पी डोट ए यानिके पी हो जाएगा जबकि उसमें हुआ था पी क् वेक्टर के बीच कौन हो तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो आप्शन नेमबर यानिके 90 डिग्री इसका राइट आंसर हो जागा और यह क्वेशन काफी इंपोर्टेंट हो जाता है आपके बोड एक्जाम के लिए चले नेक्स्ट क्वेशन क्यों बढ़ते हैं बी पर तिवरता होगी तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो आप्शन नेमर डियानिके माइनस ए वेक्टर अपन टू इसका राइट आंसर हो जागा नेक्स्ट क्वेशन जोकी काफी इंपोर्टेंट क्वेशन है कहरा आप दो वेदुष्ष्षेत्रे रेखा हैं एक दूसरे का किस कोन पर कारती है दो वेदुष्ष्षेत्रे रेखा हैं एक दूसरे को किस कोन पर कारती है तो इसका राइट आंसर हो जगा ऑप्शन नमर डियानिके दो वेदुष्ष्ष्ष्षेत्रे रेखा हैं एक दूसरे को कभी भी नहीं कारती है तो काफी इंपोर् राइट आंसर की बात करें तो option number a यानिके 4.78 multiply 10 to the power minus 10 हो जाएगा इसका राइट आंसर है ये 2010 एनुएल एक्जाम में ये question पुछा जा चुका है इसलिए important question बन जाता है ये चले next question की बढ़ती है next question करा है एक विद्धुतिये द्विधरूप दो विप्रित आवेशों से बना है जिनके परिमान पलस 3.2 multiply 10 to the power minus 19 कूलम है येवं minus 3.2 multiply 10 to the power minus 19 कूलम है उनके बीच की दूरी 2.4 multiply 10 to the power minus 10 मीटर है विद्धुतिये द्विधरूप का आघोर्ण होगा येनिके electric dipole moment का मान होगा तो अगर इसका राइट अंसर अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं तो अगर इसका राइट अंसर की बात करें तो आप्शिन नमर बी यानिके 7.68 multiply 10 to the power minus 29 कूलम मीटर इसका राइट अंसर हो जागा तो ध्यान रखेंगे विद्धु द्विधरूप आगोर अगर इसका।सर नमबर A हो जा जा इनिके सन रक्षी होता है तो काफी important वेरी इसको अब जबर खाया जांता है पर पर दे हैं नेक्स्ट कॉशिन करा मूल बिंदु पर एक धन आविशा क्यूस्ति था जबकि एक सेंटे मिर्स की एक पे., एक बिन्दु धनावेश्टू क्यूज थित है तो जैसे कि चार आप्षिन आपके सामने दिया तो इन चार आप्षिन्स में कौन सा राइट आंसर होगा तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो आप्षिनमर सी राइट अंसर हो जागा यानिक आवेशूं के बीच किसी बिन्दु पर वैदु शेत्र की तिवरता शुन नहीं हो सकती है यह इसका राइट आंसर हो जागा तो यह इतना इंपोर्टन नहीं है चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं नेक्स्ट पर्शन करें एक वैदु दुई धुरूप को वैदु शेत्र में रखा जाता है जो एक्स अक्ष पर दिष्ट है एक्स अक्ष की ओर जाने पर बदलता है पर वाई एम जेड अक्ष की ओर अचर रहता है नहीं के कॉंस्टेंट रहता है बदलता नहीं है यदि द आपको पता है तो आप कमेंट कर सकते हैं और इसका डाइट आंसर की बात करें तो आप्षिन नमबर ए यानिके एक्स अक्ष की और होगा यह इसका राइट आंसर हो जाएगा चले नेक्स्ट क्वेशन क्यों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेशन क्या है एक ही पदार्त के धातो के दो गोले ए तथा बी दीए है एक ही पदार्त का है धातो का दो गोला ए और बी एक पर पलस क्यों आविश तथा दूसरे पर माइनस क्यों आविश दिया गया है यानिके एक पर पॉजिटिव चार्ज दिया गया है एक पर negative charge दिए गया है तो चार option में से कौन सा इसका right answer हो जाएगा तो इसका right answer की बात करें तो option number B यानि के B का द्रवमान बढ़ेगा ये इसका right answer हो जाएगा option number B यानि के B का द्रवमान क्या हो जाएगा बढ़ेगा चले next question की ओर परते हैं के येश्ट व्यूंत होता है अनिके स्पेसिफिक चार्च एलक्ट्रोन का कितना होता है काफ़ी इंपोरेंट कुछन है 2,104 एनुएल एक्जाम में पूछा जाए इसलिए इंपोर्टेंट मन चाहता है तो इलक्ट्रोन का व्षिष्ट आव्य जो वह राइट आंसर हो जागा option number A यानिके 1.8 multiply 10 is to the power 11 coulomb पर kg तो धिहान रखेंगे specific charge यानि विशिष्ट आवेस का unit होता है coulomb पर kg तो इसका right answer हो जागा 1.8 गुना दस पर ग्याड़ है coulomb पर kg काफी important question है आपको आपकी board exam में ये पुछा जा सकता है next question है डिवाई मात रख है डिवाई मात रख है तो डिवाई जो मात रख हो जाएगा तो चाड़ option आपके सामने दिया है तो इन में से अगर right answer की बात करें तो option questions आगे का questions अगले वीडियो में करेंगे क्योंके वीडियो काफी बड़ा हो रहा है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजगा और चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को subscribe कर दीजगा क्यूंके इन में आपको 12 की पूरी तयारी कर आया आपको बोर्ड एक्जाम में बाहर नहीं देखने को मिलेगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में जै हिंद जै भारत